अस्सलाम वालेकुम, welcome to our YouTube channel SC E-Learning। आज की इस video में हम डिस्कस करेंगे कंप्यूटेशन ऑफ इनकम टैक्स। सबसे पहले टॉप पे आपने पेज के टॉप पे आपने लिख लेना है मिड में कंपनी, इंडिविजुअल या AOP का नाम, जैसे इस टाइम इंडिविजुअल का नाम लिखा हुआ मिस्टर ए। उसके बाद जो नीचे रिक्वायरमेंट्स ने कही होगी कि ये निकालें, ये निकालें, ये निकालें, वो आपने लिख लेनी। कंप्यूटेशन ऑफ total income, जैसे उसने कहा वो total income निकालें, टैक्सेबल इनकम निकालें, Tax Liability निकालें या टैक्स रिफंडेबल। उसके बाद आपने टैक्स ईयर लिख देना है, जिस रेलिवेंट टैक्स ईयर के लिए आप जो है ये क्वेश्चन हल कर रहे हैं वो लिख देना है, जिसमें है फॉर the tax year जो भी है। उसके बाद आपके पास आ जाएगी income from salary. Income from salary या तो आप जो है इसकी वर्किंग जो भी है वो वर्किंग में कर लें या आप इसको फेस पे कर लें इसके एडजस्टमेंट को, ये आप पे है। जैसे बेसिक सैलरी होगी आप यहाँ पे लिख देंगे बेसिक सैलरी, बेसिक सैलरी का जो आंसर आएगा वो आप यहाँ पे लिख देंगे। बेसिक सैलरी, ग्रेजुटी का जो आंसर आ जाएगा, employee share scheme, provident fund, accommodation, या अगर आप इसको वर्किंग में करना चाहेंगे रूल्स एंड रेगुलेशन को तो आप इनको वर्किंग में भी कर सकते हैं। उसके बाद आप लिखेंगे income from property. Income from property में rent and adjustable deposit, forfeit deposit, उन सब का जो ग्रॉस रेंटल आएगा वो आप यहाँ पे लिख लेंगे, या फेस पे करना चाहते हैं फेस पे कर लें। उसके बाद आपके पास आ जाएगी Income from business, जिसमें इनएडमिसिबल, एडमिसिबल, इनको सॉल्व आउट करके इसका आंसर जो है वो यहाँ पे लिख लेंगे। फिर इनकम फ्रॉम कैपिटल एसेट, जिसमें 37, 37A, 38, उन सब का जो है लॉस वगैरह जो भी एडजस्ट वगैरह के जो भी रूल्स होंगे वो सारे हल करके जो आंसर आएगा वो आपका यहाँ पे आप लिख लेंगे। उसके बाद आप करेंगे income from other source. Income from other source की बात करें तो इसमें FTR, NTR दोनों, ये जितने भी 5 सोर्सेज हैं इसके अंदर अभी सारी इनकम शामिल है। अभी सेपरेट ब्लॉक ऑफ इनकम और FTR की इनकम अभी हम लेस नहीं की हुई, अभी हम करेंगे। यहाँ पे आपके पास आ जाएगी total income, इनका आप टोटल करेंगे तो आपके पास आएगी total income, यानी कि इस total income में सब कुछ शामिल है क्योंकि ये टोटल है। अब total income में से आप तीन चीज़ें लेस करेंगे, Exempt income, वो इनकम जो आपको एग्जाम्प्ट है, सेपरेट ब्लॉक ऑफ इनकम और डिडक्टेबल अलाउंस। Exempt income में आप क्या क्या लेस कर सकते हैं? एग्रीकल्चर इनकम हमें एग्जाम्प्ट है, spouse agreement to a living apart हमें एग्जाम्प्ट है, स्कॉलरशिप हमें एग्जाम्प्ट है, प्रेसिडेंट ऑनर हमें एग्जाम्प्ट है, डिप्लोमेट्स हमें, ये वो हैं जो हमें एग्जाम्प्ट है, तो हम एग्जाम्प्ट लेस कर देंगे। उसके बाद हम लेस कर देंगे अपना separate block of an income और FTR income. Separate block of income और FTR income हम क्यों लेस करते हैं? क्योंकि इनका सेपरेट रेट दिया होता है, इन्हें हमें सेपरेटली जो है वो परफॉर्म सेपरेट रेट के मुताबिक इनकी सेपरेट जो है वो Tax Liability निकालनी होती है, इसलिए जो है हम इसे यहाँ से लेस करते हैं। और अगर आप इसकी डेफिनेशन जाके पढ़ें तो इसके अंदर जो है लिखा हुआ है कि सेपरेट ब्लॉक ऑफ इनकम के अगेंस्ट कोई डिडक्टेबल अलाउंस अलाउ नहीं होते, कोई Tax Credit अलाउ नहीं होते, तो इसलिए हमने डिडक्टेबल अलाउंस लेस करने होते हैं, Tax Credit लेस करने होते हैं, तो सेपरेट ब्लॉक ऑफ इनकम के अगेंस्ट हम वो नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए इसको यहाँ से लेस कर देंगे। सेपरेट ब्लॉक में अब कौन कौन सी चीज़ें आती हैं? पहली चीज़ जो इसके अंदर आती है वो इन केस ऑफ इंडिविजुअल और AOP, अगर आपकी प्रॉपर्टी की इनकम जो है वो जैसे ही 2 लाख से ज़्यादा हो जाएगी तो वो सेपरेट ब्लॉक हो जाएगी, क्योंकि 2 लाख से ज़्यादा जो है उसके ऊपर रेट लगता है और रेट सेपरेट दिए होते हैं उसने, तो ये सेपरेट ब्लॉक ऑफ इनकम हो जाएगी। इसी तरह अगर इंडिविजुअल और AOP के केस में अगर ग्रॉस रेंटल 4 मिलियन से ज़्यादा हो रहा है तो आपके पास ऑप्शन है। एक ऑप्शन तो ये है कि आप इसे total income में इंक्लूड कर लें, दूसरी ऑप्शन ये है कि आप इसे एक्सपेंसेस लेस कर लें। देखिए कंपनी के केस में तो हम एक्सपेंसेस लेस कर ही सकते हैं, हमें अलाउ है, लेकिन इंडिविजुअल और AOP के केस में जब 4 मिलियन से ज़्यादा होगी तब हम एक्सपेंसेस लेस कर सकते हैं। ये न्यू अमेंडमेंट हुई है, पहले नहीं थी। कैपिटल एसेट जो है, इमूवेबल प्रॉपर्टी और सिक्योरिटी जो है वो जो है आपके कैपिटल एसेट हैं। इमूवेबल प्रॉपर्टी सिक्योरिटी जो है वो अंडर सेक्शन 38 आता है। ये आपके जो है सेपरेट ब्लॉक रेट दिए होते हैं, इसमें आप होल्डिंग सिक्योरिटीज़ में आप होल्डिंग पीरियड देखते हैं और फिर उसका रेट लगाकर Tax Liability निकालते हैं। अदर सोर्स की बात करें तो FTR में आता है dividend, prize bonds, winnings, lotteries, profit on debt, ये आपकी सेपरेट ब्लॉक ऑफ इनकम है। Separate block of income less करने के बाद आप लेस करेंगे डिडक्टेबल अलाउंस। डिडक्टेबल अलाउंस 5 तरह के होते हैं, जिसमें है ज़कात, worker welfare fund, worker participation fund, profit on debt, education expenses, donation जो है वो स्ट्रेट लाइन की जो सेकंड शेड्यूल में आती है वो डोनेशन आपको लेस करना होता है। इसका एक ट्रिक ये है कि जिसमें नाम दिया हुआ है इंस्टीट्यूशन का वो जो है वो सेकंड शेड्यूल में आती है। वैसे जो है FBR ने जो नाम दिए हुए हैं लिस्ट को, वो लिस्ट आप जाके एक बार पढ़ लें तो आपको पता चल जाएगा कि सेकंड शेड्यूल की लिस्ट में कौन कौन से नाम आते हैं। वो जो है आप यहाँ पे स्ट्रेट ला के डिडक्ट कर सकते हैं। वहाँ ए और बी यहाँ पे फार्मूला नहीं लगेगा। यहाँ पे जो है 30% in case of individual AOP और 20% इन केस ऑफ कंपनी का रूल लगेगा और आप उसे लेस कर देंगे। इसके ऊपर मैंने एक कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है, डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दिया हुआ डिडक्टेबल अलाउंस का, आप जाकर देख सकते हैं। अब ये लेस करेंगे तो आपके पास आ जाएगी टैक्सेबल इनकम। टैक्सेबल इनकम जब आ गई तो इसके ऊपर आपने निकालनी है Tax Liability. Tax Liability निकालेंगे। Tax Liability के लिए अगर इंडिविजुअल का केस है तो सैलरीड और नॉन सैलरीड देख लेंगे, क्वेश्चन की सिचुएशन के ऊपर जो भी लगना होगा वो 75% मोर देन वाला रूल जो भी है वो लगेगा। उसके बाद इन केस ऑफ AOP जो है, AOP के लिए हम नॉन सैलरीड टेबल यूज़ करेंगे और अगर कंपनी का सवाल है तो स्मॉल कंपनी के लिए हम 23% देंगे और लार्ज कंपनी का 29% देंगे। ये रेट आपको दिए होंगे Tax Liability के निकालने के लिए। उसके बाद जैसे आप Tax Liability निकालेंगे तो आपके पास सवाल हो जाएगा कि अब Tax Credit लेने। अब आपने Tax Credit जब लेने हैं तो सबसे पहला Tax Credit आप कौन सा लेंगे, foreign tax credit. Foreign tax credit जो है वो जो आपका Tax Payable Tax Liability का जो आंसर आ रहा है उसके अंदर से आप फॉरेन Tax Credit लेस करेंगे, आपके पास एक आंसर आ जाएगा जो होगा Net Tax Liability. ये जो Net Tax Liability आई है अब ये आपका ए हो जाएगा और बी जो है वो आपका टैक्सेबल इनकम ही है। वो पीछे जो टैक्सेबल इनकम आ रही है जिसपे हमने Tax Liability निकाली वो आपका बी है। ये ए और बी मैंने क्यों बताया, क्योंकि ये आगे जाके आपके जो है यूज़ होने हैं फार्मूलों में। Tax liability divide by taxable income multiply by C। C जो है वो हर क्राइटेरिया में, हर क्राइटेरिया के जो Tax Credit है उसमें हर में वो जो डिफरेंट होता जाता है। अब Tax Credit जो है डोनेशन का जो है यहाँ पे भी जो ए और बी मल्टीप्लाई बाय सी करेंगे तो बी जो है वो इधर से जो आंसर आएगा वो होगा बी सॉरी वो जो पीछे से जो टैक्सेबल इनकम आई है वो होगा, और ए जो है वो यहाँ से जो आंसर आएगा वो होगा, इधर से जो आंसर आएगा वो ए होगा। अच्छा, उस donation tax other tax credits की बात करें तो अदर डोनेशन, वो उधर जो डोनेशन आ रही थी वो वाली डोनेशन थी जो सेकंड शेड्यूल में आती है। यहाँ तो उसके अलावा जो डोनेशन करेंगे आप वो यहाँ पे आएंगे, जैसे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन वगैरह को देंगे, वो जो भी इसकी लिस्ट में आ रही है वो जहाँ यहाँ पर अगर नॉन प्रॉफिट को देंगे ऑर्गेनाइजेशन को तो वो यहाँ पर, इसके लिए जो भी फ़िल्टर लगते हैं वो फ़िल्टर जो हैं वो आपने देख लेने हैं। उसके बाद आपके डोनेशन के बाद जो है ओरिजिनल अलॉटी जो शेयर्स के ऊपर हमें जो हम जो है पब्लिक लिस्टेड कंपनी जो शेयर परचेज करते हैं उसके ऊपर जो हमें Tax Credit मिलता है, उसके लिए जो है कि ओरिजिनल अलॉटी होना चाहिए, प्राइवेटाइजेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से परचेज़ किया हो और राइट शेयर हो, ठीक है, उसके ऊपर भी हमें Tax Credit मिल जाता है, और लाइफ इंश्योरेंस के ऊपर भी हमें Tax Credit मिल जाता है। अगर ये दोनों इकट्ठे आ गए हों, ये शेयर्स वाला या सुकूक्स वाला और लाइफ इंश्योरेंस वाला, तो इन दोनों का Tax Credit कैलकुलेट कर लेंगे, इन दोनों में से जो भी हायर होगा वो हम लेस कर सकते हैं, यानी कि ये दो इकट्ठे हमें लेस करना अलाउ नहीं है। उसके बाद हम हेल्थ इंश्योरेंस लेस कर देंगे, हेल्थ इंश्योरेंस का जो क्रेडिट है, अप्रूव पेंशन फंड का जो क्रेडिट है वो हम लेस कर देंगे। जब हम ये लेस कर देंगे तो आपके पास आ जाएगा tax payable after a tax credit, यानी कि Tax Credit लेस करने के बाद वो Tax Payable जो अब आपके पास आ गया हुआ। इस Tax Payable में आपने प्लस कर देना है सेपरेट ब्लॉक की लाइबिलिटी, जो हमने ऊपर जो है ना, जो हमारे पास total income आ रही थी उसमें जो सेपरेट ब्लॉक लेस किया है उसकी लाइबिलिटी आपने ला के यहाँ पे ऐड कर देंगे। उसके बाद आपने लेस कर देना है वो टैक्स जो आपका कट गया है, जो किसी ने आपका टैक्स काट लिया वो आपने लेस कर देना। उसके बाद जो आपके पास आंसर आएगा वो आएगा Net Tax Payable, यानी कि वो टैक्स जो आपने FBR में जमा कराना है। अगर ये आंसर आपका नेगेटिव आ गया तो आपको रिफंड हो जाएगा, और अगर ये पॉजिटिव आ गया तो आपने FBR को ये जमा कराना है। होप सो आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।